हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आज हम लोग बात करेंगे RF engineer के बारे में। ओके, RF engineer का क्या काम होता है टेलीकॉम सेक्टर में और इसकी सैलरी क्या होती है और क्या काम करते हैं, तो चलिए यही सब जानते हैं इस वीडियो में। और हाँ, अगर आप न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्त, जैसा आप देख रहे होंगे इस वीडियो में RF engineer के बारे में हम लोग आज बात करेंगे। तो RF engineer का मतलब होता है, RF engineer मीन्स होता है रेडियो फ्रिक्वेंसी इंजीनियर, ठीक है। अगर ये जो RF engineer आप ज्वाइन करते हैं तो आप रेडियो फ्रिक्वेंसी इंजीनियर ज्वाइन कर रहे हैं। तो अगर आप अगर RF engineer के लिए इंटरव्यू भी दे रहे हैं तो आरएफ का आपको फुल फॉर्म पूछ सकता है, तो ये ध्यान में रखिएगा कि आरएफ का मतलब होता है radio frequency engineer. RF engineer qualification, अगर आप RF engineer के लिए ज्वाइन करने के लिए जा रहे हैं तो क्या क्वालिफिकेशन चाहिए आप देख सकते हैं। आपको बीटेक करना पड़ेगा, बीई करना पड़ेगा और डिप्लोमा भी कर करके आप ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन डिप्लोमा का उतना ग्रोथ नहीं है इस सेक्टर में, जो भी है क्लियर मैं आपको बताता हूँ। बीटेक में कौन-कौन सा ब-, मतलब आप ब्रांच ले सकते हैं और आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीकॉम सेक्टर में। आप देख सकते हैं ईएनसी मतलब Electronics एंड कम्युनिकेशन, आप Electronics ओनली भी लेकर ज्वाइन कर सकते हैं। कंप्यूटर साइंस है आपके पास तो आप भी ज्वाइन कर सकते हैं। आईटी अगर आपके पास ब्रांच है तो आप भी ज्वाइन कर सकते हैं। ओनली Electrical है तो आप, आप भी ज्वाइन कर स-, सकते हैं। अगर Electrical एंड Electronics है तो फिर भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। बी में भी देख लीजिए सेम ब्रांच है, ठीक है। और डिप्लोमा में भी देख लीजिए ईएनसी है, आपको Electronics एंड कम्युनिकेशन है, Electronics है, कंप्यूटर साइंस है, आईटी है, Electrical है। मतलब सिविल और मैकेनिकल छोड़ के आप जो भी है आप ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन कभी-कभी देखेंगे कि मैकेनिकल इंजीनियर भी टेलीकॉम सेक्टर में काम कर रहा है और सिविल इंजीनियर भी टेलीकॉम सेक्टर में काम कर रहा है। तो क्यों काम कर रहा है वो डिपेंड करता है कि आप मतलब स्टार्टिंग कहाँ से शुरू किए हैं। हो सकता है आप मैकेनिकल इंजीनियर है टेलीकॉम या सिविल इंजीनियर है, आप शुरू से ही टेलीकॉम सेक्टर में काम कर रहे हैं और टेलीकॉम सेक्टर में आपको नॉलेज है, आपके पास एक्सपीरियंस है, तो आप काम कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। RF engineer की सैलरी क्या है, मेरे वीडियो के नीचे में ज़्यादा कमेंट पैसे के लिए आता है कि कितने सर कितने पैकेज मिलता है RF engineer का। तो दोस्त, RF engineer जो स्टार्टिंग जो सैलरी है, जो पैकेज है one lakh seventy five thousand से स्टार्ट होता है, जो आपका मिनिमम है, और मैक्सिमम आप जा सकते हैं, आपके काम पे निर्भर करता है ना, 9 लाख भी पैकेज आप ले सकते हैं। और RF engineer में एक कैटेगरी नहीं, RF engineer में आप जूनियर इंजीनियर भी ज्वाइन कर सकते हैं, सीनियर इंजीनियर भी ज्वाइन कर सकते हैं और बहुत सा अलग-अलग डिपार्टमेंट है जिसमें आप ज्वाइन करके काम कर सकते हैं। तो आप देख रहे होंगे कि जो सैलरी पूछ रहे थे, आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मिनिमम सैलरी क्या है और मैक्सिमम सैलरी क्या है, वो आपके काम पे निर्भर करता है। और, और हाँ, ऐसे आपका जो सैलरी है डिपेंड करता है लोकेशन के ऊपर भी। इंडिया में आप कहाँ पे काम कर रहे हैं, मेट्रो सिटी में काम कर रहे हैं या नॉन मेट्रो सिटी है, कहाँ पे काम कर रहे हैं उसके ऊपर भी ये निर्भर करता है, ठीक है दोस्त।
उसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट, एक मिनट रुकिएगा। ओके, हाँ, अब RF Engineer की रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है, मतलब का ड्यूटी क्या है, क्या करना है आपको, ठीक है। आप अगर आप RF Engineer ज्वाइन करते हैं तो RF Engineer ऑफिस में भी काम करता है, फील्ड में भी काम करता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, you can work at office and field, दोनों जगह आप काम कर सकते हैं। और RF Engineer को ट्रेवल करना पड़ता है कस्टमर लोकेशन में और field site to resolve network issue. अगर कोई नेटवर्क इशू आ गया, जैसे आपके गांव में अगर आपको कवरेज का प्रॉब्लम है या कुछ भी प्रॉब्लम है, तो वहाँ पे आपका RF Engineer आके आपको नेटवर्क को सॉल्व कर सकता है, ठीक है। You must test the performance of existing site network and new site network. Okay, आपको अगर आप RF Engineer है तो आपको परफॉर्मेंस चेक करना है एग्जिस्टिंग साइट का, ओके, जो पुराना साइट है आपका, ओल्ड साइट है, ठीक है। और वहाँ पे अगर कोई न्यू साइट लगा है 2G या 3G, 4G या 5G का, तो उसका भी आपको परफॉर्मेंस चेक करना है कि मतलब कैसे चल रहा है। You must check azimuth, जिसको हम लोग डिग्री बोलते हैं, electrical tilt, mechanical tilt for all sector. आपको अजीमुथ चेक करना है, डिग्री चेक करना है, Electrical टिल्ट, मैकेनिकल टिल्ट, सभी सेक्टर को चेक करना है कि आपके मतलब जो भी आपका परफॉर्मेंस उसके हिसाब से ये सही है कि नहीं है। अगर आपका परफॉर्मेंस खराब है, ठीक है, साइट का, तो आप ये सब चीज़ें चेक कीजिए। आप अजीमुथ चेक कीजिए, Electrical टिल्ट चेक कीजिए, मैकेनिकल टिल्ट, टिल्ट चेक कीजिए साइट का, ठीक है। You must check network signal and interference issue and suggest network improvement. अगर आप फील्ड पे हैं और आप नेटवर्क सिग्नल चेक कर रहे हैं, अगर पुअर है तो आप देखिए कहीं पे इंटरफेरेंस इशू तो नहीं है। अब अगर आपका मान लीजिए एयरटेल, एयरटेल ऑपरेटर का आप सर्वे, ये RF Engineer है, तो ये भी देखिए कि अदर ऑपरेटर का जो एंटीना है, दोनों ऑपरेटर का जो एंटीना है दोनों एक तरफ एक ही दिशा में तो नहीं देख रहा है और नज़दीक तो नहीं है, मतलब ज़्यादा क्लोज तो नहीं है, उसके वजह से भी इंटरफेरेंस इशू होता है, ठीक है। और आप सजेस्ट कीजिए मतलब नेटवर्क इम्प्रूवमेंट करने के लिए मतलब क्या करना पड़ेगा, उस एंटीना को क्या करना पड़ेगा, क्या टिल्ट सेट करनी पड़ेगी, आप ये सब चीज़ें आप मतलब कर सकते हैं। Using computer software to design RF installation for new site, ये तो प्लानिंग का काम हो गया। मतलब आप अगर आप RF Engineer, मैंने आपको पता है ना कि RF Engineer में बहुत बहुत ऐसा डिपार्टमेंट होता है जहाँ पे आप मतलब डिजाइन कर सकते हैं कि हाँ इस तरह से साइट काम बिल्ड करेंगे तो ऐसा मतलब ज़्यादा मतलब कवरेज मतलब कवर करेगा, इस साइड अगर ज़्यादा पॉपुलेशन है तो इस साइड हम सेक्टर रखेंगे तो ज़्यादा मतलब अच्छा रहेगा। मतलब इस तरह से आप डिजाइन करके आप मतलब बता सकते हैं जो RF Engineer अगर फील्ड पे काम करते हैं तो। You you must check all quality message delivery, data data quality या स्पीड या स्ट्रेंथ ऑफ नेटवर्क। अगर आप साइट पे हैं, RF Engineer है, आप मतलब जा रहे हैं आ, काम करने के लिए, आ, मतलब आर एफ सर्वे करने के लिए, तो आप देख सकते हैं कि आपको क्या क्या चेक करना है। कॉल क्वालिटी चेक करना है, मैसेज डिलीवरी, मैसेज एक दूसरे को सेंड करके देख सकते हैं। डाटा क्वालिटी है, मतलब वहाँ पे आप नेट चला के चेक नेट चला के चेक कर सकते हैं, या गूगल में भी देख सकते हैं कि कितना मतलब क्वालिटी है डाटा का। वहाँ पे स्ट्रेंथ ऑफ नेटवर्क आपको पता चल जाएगा, आपके मोबाइल में भी मतलब दिखा जाएगा कितना नेटवर्क है। तो ये सब चीज़ें आपको चेक करना है as a RF engineer, okay. उसके बाद आपको अपलिंक या डाउनलिंक चेक करना है सभी टेक्नोलॉजी का, सभी सेक्टर में। उसके बाद you must know troubleshooting network issue, sector swap, jumper और फीडर स्वैप। अगर कुछ मतलब नेटवर्क इशू है, ट्रबल शूटिंग करना है, तो आपको इसके बारे में जानना चाहिए कि सेक्टर स्वैप क्या होता है, जंपर और फीडर स्वैप स्वैप क्या होता है। सेक्टर स्वैप होता है कि अगर आपका फर्स्ट सेक्टर में सेकंड सेक्टर है तो that is called sector swap. Jumper और फीडर स्वैप क्या होता है कि आपका जो एंटीना में है उसमें पोर्ट नंबर दिया हुआ रहता है ए बी सी डी, और आपका जो आ, नीचे जो आर आर यू उसमें भी दिया हुआ रहता है ए बी सी डी, या एंटीना वन टू थ्री फोर दिया हुआ रहेगा। तो एंटीना जो आपका जीएसएम से जो आ रहा है, जो एंटीना से जैसे एक नंबर से आ रहा है तो आर आर यू के भी एक नंबर में कनेक्ट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि अगर आपका एंटीना से एक नंबर से आ रहा है और आर आर यू में दो में कनेक्ट हो रहा है, तो that is called jumper swap और फीडर स्वैप। आपको मतलब मैप इन्फो का भी मतलब नॉलेज होना चाहिए, और आप देख सकते हैं ये सब सॉफ्टवेयर है, इसका नॉलेज होना चाहिए आपको और आप as a R F engineer काम करने के लिए। केपीआई एनालिसिस करना है आपको before swap and after swap, मतलब एग्जिस्टिंग साइट का करना है और न्यू साइट का भी करना है, ठीक है। केपीआई का मतलब होता है की परफॉर्मेंस इंडिकेटर, मतलब आपको परफॉर्मेंस चेक करना है साइट का, आप before swap and after swap. Ability to work without supervision, मतलब आपको अकेले ही काम करने की क्षमता होनी चाहिए, ठीक है। गुड ट्रबल शूटिंग स्किल, जैसे मैंने आपको बताया कि अगर कुछ भी इशू आपको मिलता है तो आपको सॉल्व करना है मिनिमम टाइम में। ऐसा नहीं कि मतलब अगर आपको फीडर स्वैप या जंपर स्वैप मिल गया तो आप दिन भर उसमें लगे हुए हैं, <laughs> तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये सब RF engineer की रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसके अलावा भी बहुत कुछ है, लेकिन जो मेन मेन चीजें हैं मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। और बहुत से इंजीनियर अभी करियर के बारे में वीडियो के नीचे पूछता कि सर करियर क्या है, तो चलिए देखते हैं करियर क्या है। देखिए career path for RF engineer, मतलब अगर आज as RF engineer ज्वाइन कर सक, करते हैं टेलीकॉम सेक्टर में तो आपका करियर क्या है। देखिए आप as a junior RF engineer join करेंगे तो आपका इस साइड भी अदर एरिया है, बहुत सा ऐसा डिपार्टमेंट जहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं एज ए मतलब जूनियर इंजीनियर, ठीक है। उसके बाद आप सीनियर RF engineer भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपके पास पाँच साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस है, ठीक है। टीम मैनेजर भी ज्वाइन कर सकते हैं, प्रोजेक्ट मैनेजर भी ज्वाइन कर सकते हैं, प्रोडक्ट मैनेजर भी ज्वाइन कर सकते हैं। फिर अगर आप as a R F engineer vendor में भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, वेंडर मैनेजर और अकाउंट मैनेजर आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है।
सीनियर RF engineer से टेक्नोलॉजी मैनेजर या नेटवर्क आर्किटेक्चर मतलब ये ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। फिर मिडिल मैनेजर, फिर सीनियर मैनेजर, ये सब चीज़ें हैं। RF engineer में आपको आप, आपको ये भी जानना है कि मतलब 2G का आर्किटेक्चर क्या होता है, 3G का आर्किटेक्चर क्या होता है, 4G का, 5G का आर्किटेक्चर क्या होता है, मतलब किस तरह से मतलब साइटें चल रही है, मतलब किस तरह से पाथ है, ये सब चीज़ आपको जानना पड़ेगा दोस्त। कैरियर तो है ही, लेकिन आपको काम करना है, ऐसा नहीं कि आप कैरियर पकड़ के बैठे हुए हैं। कैरियर सभी में वो डिपेंड करता है आप कैसे काम करते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया मतलब RF engineer क्या होता है, उसके सैलरी के रिलेटेड, उसके काम के रिलेटेड और उसके करियर के रिलेटेड। तो ये सब हम लोग जाने इस वीडियो में दोस्त, ठीक है। अगर हाँ दोस्त, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।